जो हैं उनको अजीब अजीब तरीके से टिपनी करते थे अजीब देहाती है गवार है अनपढ है क्या क्या नहीं कहा गया और आप तो जानी रहे सब लोग पिता के हमारे साथी भी रहे हैं नमस्कार न्यूस फोनेशन देखने हैं आप मैं हूँ आपकी साथ रश्मी आज अंतरास्ट्रिय महिला दिवस है ऐसे में सदन के शुरुवात में स्पेकर विजर सिन्हा ने महिलाओं के समान की बात कही और साथी साथ महिला शशक्ती करन को और भी ज्यादा बरहावा दिया मा राबरी देवी बिहार की मुख्य मंत्री थी तो उनकी मा के लिए अभद्र चिपनी की जाती थी उनकी मा को गवार कहा जाता था जहां आपको बताए कि आज अंतरास्ट्रिय महिला दिवस के दिन सिजस्वी यादव का वो दर्द सदन में देखने को मिला है जब उन्होंने अपनी मा का जिक्र करते हुए ये कहा कि जब उनकी मा विहार की मुख्य मंत्री थी तो उस वक्त उनकी मा को बेज़त किया जाता था और गंदी गंदी जो शब्द का समाल है वो उनकी मा के लिए किया जाता था ऐसे में क्या कुछ तस्वीरे सदन से देखने को मिली है और अपने दर्द को बया करते हुए बिहार के नेता परतिपक्ष तिजस्त्वी यादव ने क्या कुछ कहा है छोड़े जाते हैं आपको उस पूरे वीजियों के साथ पती जी बस हम इसले खड़े हुए उतनरे खड़े हुए कि हम जब मुख्यमंत्री जी राबरी देवी जी जब बनी तो हम बच्चे थे बड़ा हम देखते थे लोग जो हैं उनको अजीब अजीब तरीके से टिप्पा टिपनी करते थे अजीब देहाती है गवार है क्या क्या नहीं कहा गया और आप तो जान ही रहे सब लोग पिता के हमारे साथी भी रहे हैं उस समय भी जब हमारे पिता ने मेरी मा को गवना करा किया तो एमर्जंसी में जेल चले गए लगतार जेल चले लगतार नौ बच्चों को उन्होंने अकेले जो है सम्हालने का काम किय इनका अपना समय है, बोलने दिया जाए, समय है इनका अपना, बोलने दिए, तो हम सभापती महोदे हम यह कहना चाहते कि क्या-क्या टिपनी नेम की है, लेकिन जब उनको यह जिम्मेवारी मिली, तो 97 में मिली थी, जो परिस्तिती था, उसमें उनको लोगों ने चुन करके न निता बनाया, और उनको मुख्यमंद किजिया आज कि दे, थोड़ा तो महिलाओं का सम्मान किजिये, प्रथम महिला मुख्यमंतरी रही, तो इसके बारे में थोड़ा हम लोगों को समझेगी, आप लोगों बाइठे बाइठे कोई बात नहीं करेंगे, तेवल सुनियों मुख्यमंतरी बनी, लेकिन अपने काम से उन्होंने घर भी समाला, राज भी समाला, उन्होंने जो है, आप देखिएगा जो जीडिपी जो देश का था हमने आकरा दिया, कई गुना जो है, हम लोगों का बिहार का उसमें बहतर रहा है, और यहीं नहीं, अपने बल बूट पर 2000 का चुनाओ भी जीत करके आए, उनके नेतित में चुनाओ लड़ा गया, तो यह बात हम लोगों को नहीं भूलना चाहिए,